Good morning all of you. आप सभी लोगों का स्वागत है YouTube channel Sri art gallery में। आज के टॉपिक में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को। पिछली क्लास में हम लोगों ने 15 क्वेश्चन तक सॉल्व किया था और आज के क्लास में हम लोग उसके आगे के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे। तो जो पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं उनसे निवेदन है कि वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर का जो पहला सेट मैं आप सभी लोगों को सॉल्व कराया हूं उसको देखने के बाद इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करें। चलिए हम लोग क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं। सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है कि भीमबेटका की गुफाएं कहाँ अवस्थित है और इस क्वेश्चन के चार विकल्प दिए गए हैं, बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड और मध्य प्रदेश। आप सभी लोग थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मध्य प्रदेश। आप सभी लोगों का ध्यान मैं प्रागैतिहासिक काल की उस गुफा की ओर लेकर चलना चाहते हैं जहां पर कभी भी अगर प्री हिस्टोरिक प्लेस या प्री हिस्टोरिक पेंटिंग से रिलेटेड जब भी एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप किया जाता है तो ये प्रागैतिहासिक काल के स्थलों में बहुत ही इंपॉर्टेंट गुफा मानी जाती है। क्यों मानी जाती है? क्योंकि आप सभी लोग जानते भी होंगे और नहीं जानते हैं तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, क्योंकि प्रागैतिहासिक काल की एक ऐसी गुफा है भीमबेटका की गुफा जिसको यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल में शामिल किया गया और इससे रिलेटेड जो भी एग्जाम में क्वेश्चन जो पुटअप किया जाता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। कभी-कभी एग्जाम में ये क्वेश्चन पुटअप किया जाता है कि भीमबेटका की गुफा किस शहर के पास में स्थित है, पहला क्वेश्चन हो जाता है। कभी-कभी क्वेश्चन पुटअप किया जाता है कि भीमबेटका की गुफा की खोज किसने की थी। तीसरा क्वेश्चन ये पुटअप कर लिया जाता है कि भीमबेटका गुफा की खोज करता कौन थे। कभी-कभी एग्जाम में ये क्वेश्चन पुटअप कर लिया जाता है कि भीमबेटका की गुफा में जो चित्र हैं वो कहाँ पर स्थित हैं आदि तमाम जो क्वेश्चन देखने को मिलते हैं भीमबेटका से वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। हम इस क्वेश्चन के माध्यम से आप सभी लोगों को थोड़ा सा बैकअप करना चाहते हैं। आप लोग ध्यान दीजिएगा, भीमबेटका की गुफा अगर जो स्थित है तो वो मध्य प्रदेश के जो रायसेन जिला है, याद रखिएगा जो रायसेन जिला है रायसेन, वो इस जिले से भीमबेटका की गुफा पास में है। तो इसको याद रखिएगा, इस जिले को। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अक्सर पुटअप हो सकता है। अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन ये पुटअप कर लिया जाता है कि भीमबेटका गुफा की खोज करता कौन थे। याद रखेंगे खोज किसने किया था, तो 1958 में इस गुफा की खोज जो किए थे वी एस वाकणकर के द्वारा किया गया था। इनका पूरा नाम था Vishnu Shridhar Wakankar. Very very important है, अक्सर एग्जाम में इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पुटअप कर लिया जाता है। हम लोगों ने दो पॉइंट पर डिस्कस किया। तीसरी पॉइंट ये पुटअप कर लिया जाता है कि भीमबेटका की जो गुफाओं के जो चित्र हैं वो कहाँ पर प्राप्त होते हैं। तो याद रखेंगे दीवार और छत पर प्राप्त होते हैं, इनको भी आप लोग याद रखेंगे। एक ये क्वेश्चन पुटअप कर लिया जाता है कि भीमबेटका की गुफाओं के जो चित्र हैं वो किस समय के माने जाते हैं, याद रखेंगे। तो ये जो चित्र माने जाते हैं वो मध्य पाषाण काल के माने जाते हैं, याद रखेंगे। मध्य पाषाण काल कहने का टाइम, इसका जो टाइम ड्यूरेशन माना जाता है वो दस हजार बीसी से एक हजार बीसी इसकी टाइम मानी जाती है। इसलिए भीमबेटका की गुफा जो मानी जाती है वो मध्य पाषाण काल की मानी जाती है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अगर गुफाओं की संख्या की बात की जाए तो यहाँ पर लगभग 600 गुफाएं देखने को मिलती हैं और इन 600 गुफाओं में जो हमें चित्र प्राप्त होते हैं वो 275 गुफाओं में चित्र प्राप्त होते हैं। ये सभी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। अगला एक क्वेश्चन ये पुटअप कर लिया जाता है कि भीमबेटका गुफा जो यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया था वो टाइम क्या था। तो टाइम भी मैं आप लोगों को डिस्कस कर देता हूं। वो टाइम जो था वो 2003 था, अर्थात इसी टाइम में यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में इसको स्थान प्राप्त हुआ था। तो यहां से बनने वाले जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप सभी लोग याद रखेंगे। तो इस दृष्टि से क्वेश्चन नंबर 16 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट 17 नंबर का क्वेश्चन है। मैं आप सभी लोगों से क्षमा चाहता हूं। देखिए आप तमाम कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको बेसिक थोड़ी सी भी नॉलेज है तो वो समझने की कोशिश करिएगा। हम क्वेश्चन के माध्यम से आप लोगों को तमाम ऐसे रिवीजन करा देना चाहते हैं कि आप लोगों को किसी प्रकार की कोई भी एग्ज़ाम में दिक्कत न होने पाए। मैं अपने तरफ से 100% देने की कोशिश करता हूं और आप सभी लोग बहुत ही ध्यानपूर्वक इन सभी नोट को नोट डाउन किया कीजिए।
इसी प्रकार से हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 70 नंबर का क्वेश्चन कि आदिम चित्रकला का विषय है। देखिए आदिम चित्रकला जब भी हम प्री हिस्टोरिक टाइम में हम पहुंचते हैं तो वहाँ पर आदि मानवों के द्वारा जो कला निर्मित की गई थी उसी को हम लोग आदिम चित्रकला के नाम से जानते हैं। और उसी से क्वेश्चन ये पुटअप कर रहा है कि आदिम चित्रकला का विषय क्या है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहाँ पर जो सब्जेक्ट की बात की जा रही है वे इसको ध्यान में रखेंगे। और ऑप्शन में दिया गया है शिकार के दृश्य, राधा कृष्ण, पशुओं की विभिन्न अवस्थाएं। तो आप सभी लोगों ने जब आदिम चित्रकला का अध्ययन किया होगा तो आप लोगों ने देखा कि जब आदि मानवों के जो टाइम में जो चित्र हमें देखने को मिलते हैं, जो गुफाओं में प्राप्त होते हैं, तो उनसे जो हमें साक्ष्य देखने को मिलता है तो उससे ये पता लगता है कि आदि मानव जो थे वो अपनी मनोरंजन की स्थिति में जब आते थे तो वो गुफाओं की भित्तियों पर जो चित्र अंकित करते थे उनके आसपास घटित होने वाली जो जानवरों से जो दृश्य दिखाई देते थे उनसे रिलेटेड वो मार्मिक चित्र अंकित करते थे। तो पहला पॉइंट हो जाता था कि वो शिकार के भी चित्र देखने को मिलता है, इसलिए ये भी सही है। राधा कृष्ण, ये दो राधा और कृष्ण का जो विषय था ये हमें जो देखने को मिलता है वो राजस्थानी शैली में देखने को मिलता है, पहाड़ी शैली में देखने को मिलता है। तो इस दृष्टि से ये रॉन्ग हो जाएगा। अगर हम लोग सी पॉइंट पर बात करें कि पशुओं की विभिन्न अवस्थाएं, तो जब हम लोग आदि मानवों के चित्रों को अंकित देखते हैं तो वहां पर पशुओं की विभिन्न अवस्थाओं के, मुद्राओं के, उनकी चाल चलन के, उसकी भंगिमाओं का विभिन्न अंकन हमें दिखाई देता है। तो इस दृष्टि से सी भी करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 17 का जो ऑप्शन हो जाएगा वो ए और सी करेक्ट हो जाएगा, तो इसको हम लोग डी को करेक्ट मानेंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि आदिम कला सर्वप्रथम कहाँ पाई गई? ऑप्शन को जरा देखते हैं, अल्तामीरा, लास्को, लेंस, कंबारेली और कोंत गांव। ऑप्शन को देखने के अकॉर्डिंग हमें जो दिखाई देता है कि इस क्वेश्चन का आंसर एग्जामिनर जो है वो वेस्टर्न आर्ट के परिप्रेक्ष्य में पूछना चाहते हैं, अर्थात भारतीय परिप्रेक्ष्य में नहीं पुटअप किया गया है, वेस्टर्न आर्ट से रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिला है। तो इसीलिए जो आप लोगों के सिलेबस में वेस्टर्न आर्ट भी अंकित किया गया है तो वेस्टर्न आर्ट के भी क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। तो आदिम कला अगर सर्वप्रथम कहाँ पाई गई, तो मैं आप सभी लोगों को आकर्षित करना चाहता हूँ।
आप लोगों ने पूरे विश्व में या पूरे संसार में अगर प्रागैतिहासिक मानव द्वारा अंकित जो सर्वप्रथम चित्र हमें दिखाई देता है वो अल्तामीरा गुफा में दिखाई देता है। तो इस दृष्टि से क्वेश्चन नंबर 18 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो अल्तामीरा, जो कि स्पेन में स्थित है। A is right answer. अब आप लोग ध्यान दीजिएगा, अक्सर एग्जाम में ये भी क्वेश्चन पुटअप कर दिया जाए कि अल्तामीरा गुफा की खोज कब हुई थी। तो इस गुफा की जो खोज होती है, याद रखेंगे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, 1879 ईस्वी में होती है। और इस गुफा की खोजकर्ता कौन थे, तो वो याद रखेंगे नाम Maria Santuola. Very very important point है। मारिया शांतुओला जो थी एक 12 वर्ष की क्या थी, बालिका थी, लड़की थी, और इन्हीं के द्वारा इस गुफा को देखा जाता है और इन्होंने ही अपने पिता को संकेत करता है। इसलिए जो श्रेय दिया जाता है इस 12 वर्ष की लड़की को दिया जाता है कि इन्हीं ने ही अल्तामीरा गुफा की खोज किया था। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ से बनने वाले और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन जाते हैं। ये जो गुफा है वो 300 गज में फैली हुई है। कितनी? 300 गज में फैली हुई है। और यहाँ से जो चित्र प्राप्त होते हैं वो लाल तथा काले रंग से बनाए गए चित्र प्राप्त होते हैं। किस रंग से? लाल और प्लस काले रंग से। इन सभी को याद रखेंगे। यहाँ से बनने वाला एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कभी-कभी एग्जाम में ये भी क्वेश्चन पुटअप कर लिया जाता है कि प्रागैतिहासिक कला का सिस्टाइन चैपल किसको कहा जाता है। तो इसी गुफा को याद रखेंगे सिस्टाइन चैपल के भी नाम से जाना जाता है। किसके? प्रागैतिहासिक जो कला थी, प्रागैतिहासिक कला का इसको हम लोग सिस्टाइन चैपल याद रखेंगे, चैपल के भी नाम से जाना जाता है। किसको? अल्तामीरा गुफा को। और यहाँ पर जो लगभग 150 जो चित्र हैं वो देखने को मिलते हैं। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। 150 चित्र देखने को मिलते हैं, जिसमें से आप लोगों को 25 जो चित्र थे वो भिन्न भिन्न रंगों के अर्थात बहुरंग के प्राप्त होते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि वेस्टर्न आर्ट में जो प्रागैतिहासिक मानवों के द्वारा जो अंकन देखने को मिलता है वो भिन्न भिन्न रंगों का प्रयोग करते थे चित्र निर्मित करने में। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कभी भी क्वेश्चन पुटअप करें तो आप लोग याद रखेंगे। तो यहाँ से बनने वाले जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे उनको आप लोग नोट डाउन करिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा क्राफ्ट की श्रेणी में आता है? क्राफ्ट, आर्ट एंड क्राफ्ट आप सभी लोग जानते हैं, तो क्राफ्ट की श्रेणी में आता है। ऑप्शन को देखेंगे, संगीत और नृत्य दिया गया है, सिक्की और पेपर मेसी दिया गया है, अभिनय दिया गया है अर्थात परफॉर्मिंग दी गई है, और इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन को देखने के बाद हमें ये देखने को मिलता है कि जो आर्ट एंड क्राफ्ट के अंतर्गत जो हमें, अ, फॉर्म दिखाई देते हैं वो सिक्की और पेपर मेसी जो यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया है, ये आर्ट एंड क्राफ्ट के अंतर्गत आएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो बी हो जाएगा। नेक्स्ट ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन है कि आदिम कला के रूप में मनुष्य की कौन सी कला चिन्हित की गई है? ऑप्शन में फिर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर किसके बारे में पुटअप किया रहा है? आदिम कला के रूप में मनुष्य की कौन सी कला चिन्हित की गई है, अर्थात वो कौन सी कला चिन्हित की गई है जो आदि मानवों के रूप में निर्मित की गई थी। यहाँ पर ऑप्शन के रूप में भित्ति चित्र, नकल अभिनय, मूर्ति कला और इनमें से सभी दिया गया है। ऑप्शन को ध्यान पे देखिए, जो आदि मानवों के द्वारा जो चित्र निर्मित किए गए वो गुफाओं की दीवारों पर चित्रित किए गए, तो उसको हम लोग म्यूरल पेंटिंग या भित्ति चित्र के भी नाम से जानते हैं। तो ए राइट हो जाएगा। अगर हम लोग बी पर ध्यान दें, नकल और अभिनय, स्वाभाविक सी बात है भित्तियों पर जो चित्र देखने थे वो जो अपने जीवन में दैनिक घटनाएं घटती थी उनका नकल और अभिनय करते थे, तो बी भी राइट हो जाएगा। और मूर्ति कला का भी उनके अंदर जिज्ञासा थी और भिन्न-भिन्न स्थानों पर इनके साक्ष्य देखने को मिलते हैं। तो इस दृष्टि से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जो राइट आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा, इनमें से सभी। ट्वेंटी वन नंबर का क्वेश्चन दिया है कि नाट्यशास्त्र के रचयिता कौन है? Very very important point. Natyashastra जैसे का है और रचयिता पूछे तो आप सभी लोग इनके रचयिता का नाम जानते हैं कि किनकी द्वारा नाट्यशास्त्र को रचा गया था। ऑप्शन देखेंगे और टिक कर देंगे क्योंकि बहुत ही इजी है। यहाँ पर ऑप्शन के रूप में जो दिया गया है आ, सारंगदेव, धनंजय, भरत मुनि और इनमें से कोई नहीं। तो नाट्यशास्त्र की जो रचयिता माने जाते हैं वो भरत मुनि को माना जाता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो सी हो जाएगा, भरत मुनि को आप लोग जानते हैं।
इस पॉइंट से थोड़ा सा मैं आप सभी लोगों को वाकिफ कराना चाहता हूं कि देखिए, जो भरत मुनि का जो नाट्य शास्त्र है, याद रखेंगे कभी-कभी एग्जाम में ये पुट अप कर लिया जाता है। नाट्य शास्त्र के बारे में अगर बात करें तो इसका टाइम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसका जो टाइम माना जाता है वो प्रथम शताब्दी मानी जाती है, प्रथम शताब्दी, शताब्दी ईसा पूर्व इसका टाइम माना जाता है। याद रखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इससे रिलेटेड और भी एक याद रखेंगे, ये जो नाट्य शास्त्र है इसी में सर्वप्रथम कला शब्द का प्रमाणिक और यथार्थ प्रयोग देखने को मिलता है। पूछ लेता है आप लोगों से एग्जाम में कि वो ऐसा कौन सा ग्रंथ है जिसमें कला का प्रमाणिक और यथार्थ प्रयोग देखने को मिलता है, तो वो होता है नाट्यशास्त्र। याद रखेंगे, यही नाट्यशास्त्र है जिसमें कला शब्द का यथार्थ, यथार्थ व प्रमाणिक प्रयोग किया गया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सर्वप्रथम, सर्वप्रथम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और यही नाट्यशास्त्र है जिसमें जो लाल, पीले और काले रंग को मूल रंग बताया गया था। मूल रंग यहाँ पर नाट्यशास्त्र में पूछ लेता है कि नाट्यशास्त्र में मूल रंग किसको बताया गया है, तो क्या मैंने बताया, लाल, पीले मतलब पीला और श्याम मतलब काला रंग, ब्लैक, इन रंगों को मूल रंग बताया गया। तो इन पॉइंट को याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 22 नंबर का कि मंजूषा कला में सामान्यतः कौन से रंग प्रयोग किए जाते हैं। Very very important point, Manjusha कला सभी लोग जानते हैं, बिहार की एक लोक कला के रूप में जानी जाती है मंजूषा कला। और यहाँ पर क्वेश्चन पुटअप किया जा रहा है कि सामान्यतः, क्योंकि यह लोक कला है और कौन से रंग प्रयोग किए जाते हैं, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। मैंने आप सभी लोगों को इसके पिछले वीडियो में मधुबनी लोक कला से रिलेटेड जो प्राकृतिक रंगों का प्रयोग किया जाता है उसमें कौन-कौन से रंग प्रयोग किए जाते थे, उसको बनाने की विधि, उसकी टेक्निक के ऊपर मैंने आप लोगों को संक्षिप्त बताया है। वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप सभी लोगों को देखना चाहिए, प्लेलिस्ट में जाकर वॉच कर सकते हैं। यहाँ पर ऑप्शन देखेंगे, यहाँ पर दिया गया है लाल, पीला, हरा, काला, सफ़ेद, नीला, नीला, हरा, काला सभी रंग। याद रखिएगा, मैं आप सभी लोगों को बताना चाहता हूं कि मंजूषा कला जो थी वो कहाँ की है, तो बिहार के भागलपुर की है। याद रखेंगे बिहार राज्य के कहाँ से है, भागलपुर की है ये। यहाँ पर एक जो धार्मिक और सांस्कृतिक मान्यताओं से ये प्रेरित कला मानी जाती है। याद रखेंगे किससे, धार्मिक और सांस्कृतिक मान्यताओं से प्रेरित यह चित्रकला मानी जाती है और यह चित्रकला भारतीय कला का सुंदर नमूना प्रस्तुत करता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इस कला में जो मुख्यतः या मूलतः या सामान्यतः जिन रंगों का प्रयोग किया जाता था वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और वो मूल रंग कौन कौन से प्रयोग किए जाते थे, तो गुलाबी रंग, दूसरा जो होता था उसको हम लोग जानते हैं हरा रंग, और तीसरा जो रंग होता है वो होता है पीला रंग। यही तीन रंग जो हैं वो मंजूषा कला के मूल या मुख्यतः या सामान्यतः रंग प्रयोग किए जाते थे। आज वर्तमान में आप कोई भी रंग प्रयोग करके मंजूषा कला निर्मित करें, आपकी मर्जी है, बट जो मंजूषा कला सामान्यतः प्रयोग की जाती थी जिन रंगों में, वो तीन रंग ही प्रयोग किए जाते थे, गुलाबी, हरा और पीला। इस दृष्टि से अगर बात किया जाए तो ये ऑप्शन सही नहीं है, बट अगर ऑप्शन के अकॉर्डिंग बात करेंगे तो यहाँ पर जो पीला, हरा और लाल दिया गया है, क्योंकि ये गुलाबी, हरा और पीला के समकक्ष देखने को मिल रहा है, तो इस दृष्टि से अगर हम लोग क्वेश्चन पर बात करें तो एक की तरफ हम लोग जा सकते हैं। बट यहाँ पर गुलाबी रंग मूलतः प्रयोग किया जाता था, लेकिन यहाँ पर गुलाबी किसी भी ऑप्शन में नहीं है, तो हम लोग अगर टिक करेंगे इसकी बहुत ही नियरेस्ट मान के ऊपर अगर बात करें तो जो गुलाबी और लाल का इक्विवेलेंट देखते हैं के अकॉर्डिंग हम लोग इस पॉइंट को हिट करेंगे। लेकिन आप लोगों को याद रखना है, कभी भी अगर पुटअप करें कि मंजूषा कला में सामान्यतः कौन से रंग प्रयोग किए जाते हैं, तो वो गुलाबी, हरा और पीला रंग ही प्रयोग किए जाते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट करेंगे। नेक्स्ट 23 नंबर का क्वेश्चन कि रस के कितने प्रकार हैं। याद रखेंगे रस के कितने प्रकार हैं, ऑप्शन के रूप में 9, 6, 12, इनमें से कोई नहीं। तो रस के जो प्रकार बताए गए हैं ऑप्शन के अकॉर्डिंग, यहाँ पर वर्तमान में जो रस हैं वो 9 हैं। लेकिन याद रखेंगे भरत मुनि के नाट्य शास्त्र के द्वारा अगर भरत मुनि ने जो रसों का उल्लेख किया था तो उनकी संख्या कितनी थी, तो उनकी संख्या जो थी वो आठ थी, याद रखेंगे। अगर आप क्वेश्चन पुटअप करें कि नाट्यशास्त्र में या भरत मुनि के द्वारा रसों की संख्या बताई गई है तो वो आठ बताई गई है, और सबसे बाद में जो रस बताए गए हैं उनके अनुसार अब वर्तमान में जो रसों की संख्या है वो नौ बताई गई है। तो ये पॉइंट को नोट करेंगे। नेक्स्ट 24 नंबर का क्वेश्चन है कि कंपनी शैली का संबंध किससे है? वारली पेंटिंग से, पटना कलम से, मिथिला चित्रकला से या मंजूसा कला से? तो कंपनी शैली जो थी का संबंध किससे है? तो इसका संबंध आप सभी लोग जानते हैं कि पटना कलम या पटना शैली से है। तो क्वेश्चन नंबर 24 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा। इसके बारे में हम लोग पिछले क्लास में भी डिस्कस कर चुके हैं और कई बार इसके बारे में डिस्कस कर सके हैं, तो आप सभी लोगों को आई होप, मैं समझता हूं कि इसके बारे में पूरी नॉलेज है। जहां पर बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आने वाले एग्जाम में इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों को देने चाहिए, तो वहां पर मैं थोड़ा सा आप लोगों का टाइम जरूर लूँगा। यहाँ पर 25 नंबर का क्वेश्चन है कि छापा कला क्या होती है, अर्थात डिफिनीशन ऑफ प्रिंट मेकिंग के बारे में पुटअप किया जा रहा है और ऑप्शन के रूप में पुटअप कर रहा है कि मूर्ति कला, स्थापत्य कला, नृत्य कला, इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी लोग जानते हैं कि जो प्रिंट मेकिंग, जो छापा कला होता है, किसी एक पर्टिकुलर जो प्रिंट से भिन्न-भिन्न कह सकते हैं कि एक प्रिंट से उसी प्रिंट का मूल प्रति से कई प्रतियां अंकित करना ही छापा कला का एक बहुत बड़ा माध्यम माना जाता है आज वर्तमान युग में। और इस दृष्टि से छापा कला के अकॉर्डिंग अगर हम लोग ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर मूर्ति कला, स्थापत्य कला, नृत्य कला, इनमें से कोई भी ये छापा कला को पूर्ण नहीं करता है। तो इस दृष्टि से क्वेश्चन नंबर 25 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा। अर्थात एक प्रिंट से कई प्रिंट अंकित करना ही छापा कला का मूल फंडामेंटल है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पुटअप कर रहा है कि नृत्य करती हुई लड़की, जिसको हम लोग डांसिंग गर्ल के भी नाम से जानते हैं, धातु की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है, अर्थात उसके प्लेस के बारे में पुटअप कर रहा है कि धातु की जो मूर्ति प्राप्त हुई है वो कहाँ से प्राप्त हुई है। तो आप सभी लोग जानते हैं कि डांसिंग गर्ल जो कि नई दिल्ली में स्थित है और ये जो है वो सिंधु घाटी सभ्यता की बहुत ही उल्लेखनीय मूर्ति मानी जाती है और इसको जिस धातु में निर्मित किया गया है वो क्या है, कांस्य।
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो नृत्य करती हुई लड़की का जो संबंध रहा है वो सिंधु घाटी सभ्यता से रहा है। तो क्वेश्चन नंबर 26 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा। कुछ क्वेश्चन होते हैं जो उनके आंसर जो होते हैं वो फैक्ट होते हैं, हमें ऑप्शन देखने की कोई आवश्यकता जल्दी नहीं होती है। अगर थोड़ा सा बात करें हम लोग बी ऑप्शन पे, यहाँ पर हड़प्पा सभ्यता भी दिया गया है, जबकि हड़प्पा सभ्यता नहीं, जो नृत्य करती हुई लड़की जो प्राप्त होती है वो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई थी। कहाँ से? मोहनजोदाड़ो से प्राप्त हुई थी, इसको याद रखेंगे। तो इसको और हड़प्पा सभ्यता से प्राप्त नहीं हुई थी, तो ऑप्शन ए को ही हम लोग सही मानेंगे। नेक्स्ट 27 नंबर का क्वेश्चन है कि वास चित्रण पद्धति के जन्मदाता कौन है? याद रखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, वास चित्रण पद्धति के जो जन्मदाता माने जाते हैं वो जाने जाते हैं कि बंगाल शैली के जो अग्रणी कलाकार अवनींद्रनाथ टैगोर थे, उन्हीं के द्वारा जो एक नई टेक्निक का प्रयोग किया गया वो थी वास चित्रण पद्धति। और ये वास चित्रण पद्धति जो है ये जल रंग की ही चित्रण पद्धति होती है, जो कि जापान की टेक्निक से बहुत प्रभावित रही। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जो हो जाएगा वो ए हो जाएगा, अवनींद्रनाथ टैगोर। वास चित्रण में जो भी चित्र हमें देखने को मिलते हैं वो धुंधले आकार के चित्र देखने को मिलते हैं। इसमें जो इसकी पद्धति होती है, किसी एक चित्र में क्या होता है कि जब हम लोग रंग को अंकित करते हैं तो उसकी जो कठोर रंग होती है उसको बार-बार धोकर उसका एक जो रंग को फिक्स करने की जो टेक्निक होती है वही वास चित्रण की सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट रोल निभाती है। 28 नंबर का क्वेश्चन है कि national gallery of modern art की स्थापना कब हुई थी? तो सभी लोग जानते हैं कि national gallery of modern art की जो स्थापना होती है 1954 में होती है। तो क्वेश्चन के आंसर जो हम लोग देख रहे हैं तो यहाँ पर option number D is right होगा, 1954। 28 नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा वो डी हो जाएगा। 29 नंबर का क्वेश्चन है कि इंडियन स्कल्पचर एंड आइकोनोग्राफी के लेखक कौन हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये पुस्तक जो है वो अपने आप में बहुत ही उल्लेखनीय है, Indian sculpture and iconography. Option के रूप में राय कृष्णदास, रविंद्रनाथ टैगोर, वी एस अग्रवाल और गणपति वी स्थपति के बारे में दिया गया। तो इस क्वेश्चन का जो सबसे बेस्ट ऑप्शन या इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो गणपति वी स्थपति को माना जाता है।
ये याद रखेंगे, इनके द्वारा ये बहुत ही उल्लेखनीय बुक मानी जाती है। अगर गणपति वी स्थपति जी के बारे में बात करें तो इनका जो जन्म होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पहले बात ये देख लीजिए, ये भारत के एक प्रसिद्ध आर्किटेक्ट, मतलब आर्किटेक्चर एंड मूर्तिकार के रूप में बहुत ही उल्लेखनीय कार्य किया गया है। तो ये दोनों माध्यम में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्कल्पचर एंड आर्किटेक्चर के रूप में। अगर इनकी बात किया जाए, इनका जो जन्म होता है वो थर्टी सितंबर 1927 अर्थात 30 सितंबर 1927 ईस्वी को इनका जन्म जो होता है कहाँ पर होता है? तमिलनाडु राज्य में। तमिलनाडु राज्य में इनका जन्म होता है। और इनको अक्सर एग्जाम में ये भी एक बार क्वेश्चन नेट जेआरएफ में पुटअप किया गया कि इनको भारत सरकार के द्वारा पद्मश्री का सम्मान जो मिला था वो 2009 में मिला था। क्या? पद्म भूषण, जो कि भारत सरकार का अवार्ड है और कला के क्षेत्र में इन्हें 2009 का पद्म भूषण दिया गया था वी एस स्थपति को। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी नंबर का है कि जहांगीर निकोलसन आर्ट गैलरी कहाँ स्थित है? ये बहुत ही फेमस जहांगीर आर्ट गैलरी जो है वो इम्पोर्टेंट है। मुंबई, दिल्ली, भोपाल और लखनऊ। तो जहांगीर आर्ट गैलरी या इसी को हम लोग जहांगीर निकोलसन आर्ट गैलरी के नाम से जानते हैं, जो कि मुंबई की बहुत ही फेमस ये गैलरी मानी जाती है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा। तो दोस्तों आज के टॉपिक में हम लोगों ने थर्टी क्वेश्चन तक कंप्लीट कर लिया। डिस्कशन के साथ थोड़ी सी टाइम तो ज़रूर लगेगी, बट एक क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप लोगों को तमाम क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं और आप लोगों को रिकॉल भी होते जा रहे हैं, तो इसलिए थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगेगा, मैनेज कर लीजिएगा। और अगर किसी भी क्वेश्चन में आप लोगों को सही नहीं लगते हैं तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं नोट करते चलूँगा। और लास्ट जब पेपर ख़त्म हो जाएगा मैं सभी के क्वेश्चनों का एक प्रूफ देने वाला हूं कि इसका आंसर क्यों नहीं सही होगा, क्योंकि आप सभी लोगों ने तमाम अपने रिएक्शन दे सकते हैं, मैं समझ सकता हूं, लेकिन मैं सभी लोगों को संतुष्ट करूंगा कि जो मैं आप लोगों को बता रहा हूं वो आप लोगों को कैसे सही है।
आप लोगों के देखने के नज़रिया और मेरे देखने के नज़रिया दोनों डिफरेंट है, लेकिन मुझे आप लोगों को 100% सही बताना यही मेरा 100% दायित्व है। तो आप लोग धैर्यता बरतें, जिस भी क्वेश्चन में डाउट हो कमेंट बॉक्स में करें, मैं नोट डाउन करूंगा और लास्ट ये जब प्रैक्टिस सेट खत्म होगा तो सबके आंसर मैं आप लोगों को देने की कोशिश करूंगा। तो आज के टॉपिक आप लोगों को कैसा लगा, पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा और अपने सजेशन कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा और अधिक से अधिक दोस्तों में शेयर करिएगा। हम लोग एक नेक्स्ट टॉपिक में मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।